फिर से अपने चैनल आर्ट अटैक के माध्यम से आपका आभार व्यप्त करता हूँ, आज मैं एक बहतरीन चारकोल पिंसिल लैंड्सकेप ड्राइन लेके आया हूँ। तो एक-एक चीजों को बहतरीन तरीके से देखते हैं, सबसे पहले हलकी रिखाओं के साथ पेपर पर लैंड्सकेप की रुपरेखा बनाएं। इसका उद्देश्य है कि आप ड्राइंग के विभिन हिस्सों की स्थिती समझ सकें। इसमें प्रमुख तत्व जैसे पेड, पहाड, नदी, आकाश, आधी शामिल करें। अपने लैंड्सकेप की रचना पर ध्यान दें। प्रमुख बिंदूओं और फोकल पॉइंट्स को समझदारी से रखें ताकि आपकी ड्राइंग संतुलित और द्रिष्ट सुखद हो। चारकोल पिंसिल का उप्योग करते हुए प्रमुख रेखाओं को अधिक स्पष्ट करें। यह रेखाए लैंड्सकेप के विभिन हिस्सों को सपष्ट रूप से दिखाएंगी और आपके लैंड्सकेप को संग्रचना देंगी। उन ख्षेत्रों पर विशेष ध्यान दे जो आपका फोकल पॉइंट होंगे जैसे कि अगर भूमी के घर या पे चारकोल स्टिक या पिंसिल का उप्योग करते हुए छाया और गहराई जोडे। सबसे गहरे क्षेत्रों से शुरू करें और धीरे धीरे हलके क्षेत्रों की ओर बढ़े। ब्लेंडिंग स्टंप का उप्योग करें ताकि शेडिंग स्मूठ और प्राकृतिक दिखें। यह तक्नीक आपके लैंड्सकेप को अधिक यथार्थवात बनाएगी। शेड्स को एक दूसरे में मिलाएं जिससे ग्रेडियेशन का प्रभाव पैदा हो। इससे आपकी ड्राइंग में गहराई आएगी। छोटी-छोटी चीजे जैसे पत्तिया, खास को जोडे। इन्हें चारकोल पेंसिल की नुखीली नोक से बनाएं और ब्लेंडिंग स्टंप का उप्योग कर स्मजिंग करें। विभिन सथो जैसे पेड की छाल, पहाड की बनावट को चारकोल पेंसिल के विभिन स्ट्रोक से उभारें। इरेजर का उपियोग करके आवश्यक स्थानों पर हाइलाइट्स बनाए यह आपकी ड्राइन को अधिक जीवन्त बनाएगा चारकोल पिंसिल और ब्लेंडिंग स्टंप का उपियोग करके अंतिम सुधार करें और ड्राइन को संतुलित करें जहां जरूरी हो बहां कंट्रास्ट बढ़ाए ताकि आपकी ड्राइन में गहराई और जीवन्त ता आए चारकोल पिंसिल से ड्राइन की प्रैक्टिस करें ताकि हाथ में महारत आ सके नेचर लैंड्सकेप की तस्वीरों का उपियोग रिफरेंस के रूप में करें इससे आपको वास्तविक द्रिश्य का अनुभव मिलेगा और आप अपनी ड्राइन को अधिक यथार्थवादी बना पाएंगे सन्यम और धैर्य चारकोल ड्राइन समय लेता है इसलिए सन्यम और धैर्य बनाए रखें इन चर्णों और सुझावों का पालन करके आप चारकोल पेंसिल से सुन्दर और प्रभावशाली नेचर लैंड्सकेप ड्राइन बना सकते हैं करें बना सकते हैं झाल झाल झाल